मिशन मेरिट के इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम हाई स्कूल टेंथ क्लास का जो मॉडल पेपर जारी किया गया है बोर्ड के द्वारा, इसका कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। इससे पहले हमने आपके जो विषय हैं उनको कंप्लीट करवा दिया है, तो सभी मॉडल papers देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइए, आपको सब कुछ मिल जाएगा। अगर फिर भी आपको कोई समस्या है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट। समय तीन घंटे का मिलेगा आपको, पचहत्तर नंबर का आपका पेपर होगा जो हिंदी का है। और इसमें देखो सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। पहला निर्देश है, निर्देश जरूर पढ़ना चाहिए। जब भी आपको पैटर्न दिया जाता है तो आपको पैटर्न पता होना चाहिए। यहाँ पर एक से लेकर पाँच जो है आपको MCQ मिलेंगे, ठीक है। और इसके बाद में आपको बताया गया छः से सत्रह तक जो है दो अंक के हैं, ठीक है। और इसके बाद जो है नेक्स्ट आपका जो है अठारह से बीस तक तीन अंक के हैं और इक्कीस से लेकर तेईस तक चार अंक के हैं। और क्रमांक जो है आपका छः और तेईस तक सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, यानी कि चॉइस आपको दी गई है। तो चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, रीतिकाल को काव्य की दृष्टि से बांटा गया है, तो कितने भागों में बांटा गया है? तो इसको तीन भागों में बांटा गया है। और आप बता देंगे कमेंट में कि वो तीन भाग कौन कौन से हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में इसका रिप्लाई कर सकते हैं। इसका जो दूसरा क्वेश्चन है, सुर के पदों में तेल की गगरी कहा गया है, तो सुर के पदों में तेल की गगरी किसको कहा गया है ये आपको बताना है। तो तेल की गगरी जो है उनके पदों में उद्धव को कहा गया है, तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन फिर से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो प्रश्न है इसमें पूछा गया आपसे, चरणों में निहित मात्राओं के आधार पर दोहा है। तो चरणों में जब आपका होता है, चरणों में निहित होता है, तो उसके हिसाब से जो दोहा हम काउंट करते हैं वो कौन सा होता है, वो हमारा अर्ध सममात्रिक छंद वाला होता है। यहाँ पे द ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद चौथा जो प्रश्न है इसमें क्या पूछा गया आपसे, नेताजी का चश्मा कहानी का मूल भाव जो है आपको बताना है। तो इसका मूल भाव क्या है आप अच्छी तरह से बता सकते हैं कि इसमें जो है देशभक्ति की भावना के बारे में बात हुई है, तो यहाँ पे द ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है, वह धीरे धीरे रोने लगा, वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद आपको बताना है। तो इसमें सीधा सीधा आपसे क्रिया विशेषण का कौन सा भेद इसमें जो है यूज किया गया है, तो इसमें जो है धीरे धीरे रोने लगा, तो इसमें रीतिवाचक क्रिया विशेषण जो है यूज किया गया है, तो आपका स ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा पांचवें नंबर। छठा नंबर जो क्वेश्चन है, भोलानाथ और उसके हम उम्र चबूतरे के एक कोने को बना देते थे, तो क्या बना देते थे वो, तो वहां पर आपका क्या आंसर हो जाएगा, सभी को आंसर पता होना चाहिए, आप अंदाजा भी लगाया करो, तो वो जो है इसको नाटक घर बना देते। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फिलअप्स के, तो यहाँ पर ऑप्शंस आपको मिलेंगे फिलअप्स में, तो आपको केवल टिक करना है। तो यहाँ पे दिया गया है रिक्त स्थानों की जो है आपको पूर्ति करनी है। सबसे पहला प्रश्न है, परशुराम अपना गुरु भगवान खालिस्तान को मानते थे, तो परशुराम के गुरु कौन थे, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो थे शिव। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आश्रय की बाह्य शारीरिक चेष्टाओं को खालिस्तान कहते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम अनुभाव कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्तृत कलेवर वाले काव्य को कहते हैं या खालिस्तान कहते हैं, तो विस्तृत कलेवर जिसमें होता है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको हम बोलते हैं महाकाव्य। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, बाल गोविंद भगत की प्रभातियां खालिस्तान तक चलती थी, तो कहाँ तक चलती थी, आपको अच्छी तरह से याद है कि ये फागुन मास तक चलती थी, तो यहाँ पे जो आपका फागुन वाला करेक्ट हो जाएगा। तो जो नेक्स्ट है, डैश वाक्यों से किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है, तो कौन से वो वाक्य होते हैं जिससे सामान्य सूचना मिल जाती है, तो उसको हम बोलते हैं विधानवाचक वाक्य। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। इसमें यहाँ बताया गया है कटाव में बर्फ से ढके पहाड़ खाली स्थान की चमक रहे थे, किस तरह से चमक रहे थे वो? तो वो जो है चांदी की तरह चमक रहे थे। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको स्तंभ मिलाना है, स्तंभ अ से स्तंभ ब को मिलाना है। तो बताइए इसमें सही आंसर कौन सा होगा आपका। सबसे पहले उत्साह कविता की बात करते हैं, तो इसका सीधा सीधा आप जो है उत्साह कविता को किससे मिला दोगे? तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो, शांति से देखोगे, ध्यान से देखोगे तो आपका तो ये हम मिला देंगे आपका ये आह्वान गीत। तो उत्साह कविता जो है ये आपकी आह्वान गीत हो गई। और मानवीय क्रियाओं का आरोप जो है इसको आप मैच कर दोगे मानवीकरण अलंकार से, तो आपका ये ड ऑप्शन से मैच हो जाएगा। फिर रिपोर्टाज की भाषा जो है वो कौन सी होती है? वो फ्रेंच होती है, तो यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन। और सफ़ेद पोश ये भद्र व्यक्ति को कहा जाता है, ऑप्शन। और जो कम बोलता हो उसको वाचाल बोलते हैं, तो यहाँ पर से मैच हो जाएगा। और आगे जो है ये तार सप्तक के करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ये सारे ऑप्शन मैच कर ले। अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वाक्य में उत्तर देना है। तो फसल कविता हमें किसके करीब ले जाती है? तो आंसर हो जाएगा किसान और कृषि संस्कृति। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभाव के भेदों के नाम आपको बताने हैं, तो इसमें दो भेद होते हैं आपका आलंबन और उद्दीपन, ठीक है। तो ये फर्स्ट और ये सेकंड। इसके बाद में शास्त्रों में काशी किस नाम से प्रतिष्ठित है? तो वो बोला गया है वहां पर आनंद कानन नाम से, ठीक है। तो बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समास में प्रथम पद प्रधान एवं अवयव होता है? तो वो अव्ययीभाव समास कहलाता है। उसके बाद जो है अपना हाथ जगन्नाथ, लोकोक्ति का अर्थ क्या है? स्वयं का कार्य स्वयं के द्वारा जो है करना, यही महानता है। इसका मतलब यह है कि आप सीधा सीधा इसका वाक्य प्रयोग भी कर सकते हो। और भोलानाथ के पिता फूल के कटोरे में उसे क्या सान कर खिलाते थे? तो उसे जो है बोलते थे गोरस या फिर दूध और भात सान करके खिलाते, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सत्य असत्य। सत्य असत्य बताएंगे इसमें। मुख्य गायक की आवाज भारी व गंभीर होती है, तो ये सत्य है या असत्य है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा ये सत्य। और दोहा और चौपाई वर्णित छंद हैं, तो ये क्या सही है या गलत है? तो असत्य है, ये दोहा और चौपाई वर्णित छंद नहीं है। मानव संस्कृति एक अविभाज्य वस्तु है, ये क्या है? बिल्कुल आपका सत्य है। और दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, क्या ये सत्य है? तो ये भी हमारा सत्य है। और रंगीन पताकाएं शांति और अहिंसा का प्रतीक हैं, ये भी हमारा क्या है? सत्य है। और जो है आपका लास्ट इसमें पूछा गया है, पढ़कर ही लेखक अभ्यंतर विवशता को पहचानता है, तो क्या ये सही है? तो ये जो है आपका सत्य है, यानी कि इसको हम क्रॉस कर देंगे। ये आपका सत्य, दो असत्य हैं, बाकी सारे आपके सत्य हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपको बता देना है, रीति काल को श्रृंगार काल क्यों कहा जाता है, और रीति काल किसी एक कवि का जो आपको नाम भी बता देना है। तो यहाँ पर हमने रीति काल को श्रृंगार काल क्यों कहा जाता है ये हमने बता दिया, इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है, तो आप इसको देख सकते हो, पढ़ सकते हो। और एक जो है आपको कवि का नाम बताना है, तो कवि जो है बिहारी और भूषण। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें अथवा पाठ दी गई नई कविता की कोई दो विशेषताएं आपको बतानी है, तो दो विशेषताएं आप अपनी मर्जी से कोई लिख सकते हो, हमारे हिसाब से हमने दो यहाँ पे लिखी है। और जो आप ये वीडियो देख रहे हैं तो जिसमें आप एक एग्जाम में जब टॉपर कैसे लिखते हैं ये चीज़ आप यहाँ पे समझिए कि आपको कम से कम शब्दों में और सही सही सटीक लिखना है तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, अन्यथा आप तो लिख के तो अच्छी तरीके से आते हो लेकिन आपके नंबर क्या है कट जाते हैं। उसका रीजन क्या है कि आप जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा या फिर जो है मेन पॉइंट से भटक के लिख देते हो। तो यहाँ पे सातवां जो प्रश्न है, तुलसीदास अथवा नागार्जुन की काव्यगत विशेषताएं बिंदुओं के आधार पर लिखनी है, जिसमें दो रचनाएं और कलापक्ष बताना है। तो यहाँ पर जो है तुलसीदास की बता दी है, दो रचनाएं पहले लिख दीजिए फिर उसके बाद में कलापक्ष लिख दीजिए, ठीक है। इसका अथवा में है आपका जो नेक्स्ट पार्ट उसको देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो इस तरह से। और नागार्जुन की हम बात करें तो नागार्जुन का भी मैंने अथवा वाला भी करवाया आपका, दोनों करवा दिया है, कोई प्रश्न नहीं छोड़ा है, तुलसीदास और नागार्जुन का सबका लिख लिया। तो यहाँ पर देखिए नागार्जुन की काव्यगत विशेषताएं क्या है और उनकी रचनाएं क्या है, ये सब हम यहाँ पे बता देंगे, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है आपका, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही, एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और आप सभी को याद होगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमने अपने हिसाब से लिखा है, आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। इसका अथवा पार्ट में है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ के आधार पर राम के स्वभाव की कोई दो विशेषताएं, कोई भी आप दो विशेषता लिख सकते हैं, यहाँ पर हमने तीन दिए हैं। इसके बाद में फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है, तो इसके बारे में आप अपनी डिटेल भी डालना चाहो तो डाल सकते हो, लेकिन सटीक आंसर जो है आप इस तरह से लिखोगे जो यहाँ पे लिखा गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका अथवा पार्ट की बात करें, कवि नागार्जुन के अनुसार फसल क्या है, तो नागार्जुन जो है ये क्या कहते हैं, फसल क्या चीज़ है, इसके बारे में आपको बताना है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, अगर पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इस लिंक को आप फॉलो कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें खंड काव्य की कोई दो विशेषताएं आपको बतानी है, तो हमने यहाँ पे चार लिखी हैं, आप कोई भी इसमें से दो लिख सकते हैं अगर आपको याद रह जाए। जो यहाँ पर अथवा पार्ट में है, आपको सब जगह अथवा पार्ट, हर प्रश्न में अथवा पार्ट मिलेगा। इस तरह से आपका बोर्ड प्रश्न पत्र डिजाइन किया गया है कि आपको कोई एक ही करना है, ये ध्यान रखना है, आपको अथवा में से कोई एक ही करना है। और जो है छठे प्रश्न से आपको अथवा मिल रहा है, तो हर जगह पे आपको दो दो प्रश्न देखने को मिलेंगे, बहुत ही ईजी पेपर रहेगा आपके लिए ये। तो यहाँ पर जो पूछा गया है स्थायी भाव संचारी भाव में अंतर, तो ये भी आप बता देंगे। तो यहाँ पर हमने स्थायी भाव एक तरफ और संचारी भाव को एक तरफ लिखा, आमने सामने जो है इसके अंतर को स्पष्ट किया। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें चौपाई छंद की परिभाषा उदाहरण सहित दे देना है। तो चौपाई छंद क्या है और उसके उदाहरण और स्पष्टीकरण भी आप देना चाहें तो दे सकते हैं, दो नंबर में इतना जरूरत नहीं है, केवल आप जो है उदाहरण दे देंगे, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करें तो यहाँ पर जो अथवा पार्ट है अतिशयोक्ति अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखना है, तो परिभाषा लिख दीजिए, उदाहरण लिख दीजिए। और जो है आपको अगर जरूरी है कि आपको इसका जो है थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है तो लिख सकते हैं, नहीं तो जरूरी भी नहीं है। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट पार्ट, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार निबंध की परिभाषा लिखते हुए जो है आपके पाठ में सम्मिलित किसी एक निबंध रचना का नाम भी लिखना है। तो निबंध रचना आपको याद होना चाहिए, ठीक है, जैसे कि भय है निबंध आपका, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है उनके बारे में उनकी परिभाषा जो दी गई है वो भी हमने। इसके बाद जो अथवा पाठ है इसमें कहानी एक उपन्यास में कोई दो अंतर आपको लिखना है, ठीक है। तो कहानी एवं उपन्यास में आपको कोई भी जो है दो अंतर लिख सकते हो, हमने तीन अंतर यहाँ पे बताए हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे क्या पूछा गया है, स्वयं प्रकाश अथवा मन्नू भंडारी की साहित्यिक विशेषताएं निम्न बिंदुओं के आधार पर जो है आपको देनी है। इनकी भी दो रचनाएं और भाषा शैली लिखनी है। देखिए स्वयं प्रकाश और मन्नू भंडारी, तो स्वयं प्रकाश की पहले दो रचनाएं और उनकी भाषा शैली बता देंगे, और मन्नू भंडारी के बारे में पूछेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, तो मन्नू भंडारी के बारे में उनकी दो रचनाएं जो है और भाषा शैली के साथ में बता देंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे, कॉमन क्वेश्चन है, सभी को पता है, उसके बहुत सारे रीजन है, हमने यहाँ पे रीजन लिखे हैं, आपने कोई भी दो रीजन आप तीन रीजन दे सकते हो। इसके अथवा पार्ट में बाल गोविंद भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएं किस तरह से व्यक्त की, ये भी कॉमन क्वेश्चन है, आप जानते हो अच्छी तरह से, और इसको भी आप अपने शब्दों में पिरो सकते हो। बाकी हमने हेड टू हेड लिखा हुआ है यहाँ पे।
पंद्रह क्वेश्चन में बिस्मिल्लाह खां को सहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा जाता था? बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन है, एकदम अच्छे तरीके से इसको याद करना है और अच्छे तरीके से यहाँ पे लिखा गया है। इसके बाद इसके अथवा पार्ट की बात करें, जहाँ पर समझाने वाली बात होगी, कोई ऐसी चीज होगी कि जहाँ पे समझाना चाहिए वहाँ पे बता दूंगा, अन्यथा इसकी आवश्यकता नहीं। जैसे मैथमेटिक्स है, आपका साइंस है, उस सब्जेक्ट को हम बढ़िया डिटेल से समझेंगे कि प्रश्न को डिस्कस करेंगे, कैसे कैसे सॉल्व करते हैं बेहतरीन तरीके से। यहाँ पर जो है आपका अथवा में पार्ट जो है, वास्तविक अर्थों में संस्कृत व्यक्ति किसे कहा गया है, तो आपको बता देना है और इसका आंसर हमने दे दिया है। और आप 2022 के मॉडल पेपर जरूर देख लेना, 2022 के बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, ठीक है। आईएमपी में शामिल कर लीजिए उनको 2022 के, क्योंकि 2022 के प्रश्न पूछे नहीं गए थे तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, ध्यान रखना है आपको। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें आपसे पूछा गया है निम्नलिखित वाक्यांश के लिए शब्द जो है आपको लिखना है। तो दो भाषाएं बोलने वाला क्या कहलाता है, द्विभाषी कहलाता है, और जिसका वर्णन ना किया जा सके ये अवर्णनीय होता है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है इसका अथवा पार्ट में क्या बोला है इसने, मुहावरों का अर्थ लिखते हुए वाक्य प्रयोग कर देना, खून पसीना एक करना यानी कि बहुत ज्यादा मेहनत करना, वाक्य में प्रयोग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, खून पसीने से कमाई हुई रोटी का मजा ही कुछ और होता है या लगता है, और भी आप अपनी मर्जी से कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। और गागर में सागर भरना, थोड़े शब्दों में बहुत बड़ी बात कह देना, ठीक है, या बहुत सारी बात कह देना, तो बड़ी बात ज़्यादा बेहतरीन रहती है इसमें। और वाक्य प्रयोग जो है आप कर सकते हो कबीर को या फिर कोई भी रचनाकार को जो है आप अपने शब्दों में यहाँ पर लिख सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं लिखिए। सीबीएसई का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट इस साल आया था। तो ये जिसने भी पॉइंट हमने लिखे हैं ये सारे के सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर याद कर लें। इसमें से कोई भी दो से तीन पॉइंट नंबरों के हिसाब से पॉइंट लिखें, ये ध्यान रखें, दो नंबर में दो से तीन पॉइंट बस। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है अथवा पार्ट, यहाँ पे गंतोक को जो है मेहन का मेहनत का कशों का जो है बादशाहों का शहर क्यों कहा जाता था, तो इसका भी रीजन हमने बहुत बार डिस्कस किया, सभी बच्चों को बताया है, स्पेशल जो हमने क्वेश्चंस कराए थे उसमें। और बाकी मैंने आपको मॉडल पेपर जो मैंने बताया कि 2022 के जो है मॉडल पेपर ऑलरेडी अवेलेबल हैं सॉल्यूशन के साथ में, उनको जरूर चेक कर लेना, वो रहेंगे आपके लिए आईएमपी 2023 के लिए, ये याद रखना है आपको। इसके बाद निम्नलिखित का काव्य काव्यांश का संदर्भ सहित आपको व्याख्या करना है, ठीक है ना, भावार्थ लिख देना है। तो यहाँ पर जो है उधो वाला है, इसका संदर्भ लिख दिया हमने, ठीक है। इसके बाद में प्रसंग है इसका, और इसके इन पंक्तियों का जो भावार्थ यहाँ पे दे दिया है। तो जो नेक्स्ट आप जैसे पढ़ोगे ना भावार्थ आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा, क्योंकि हमने इस तरह से लिखा है कि इसको जो है आप कैसे लिखोगे अपने शब्दों में। हमने जो उत्तर दिए हैं ये अपने शब्दों के हिसाब से दिए हैं कि हम कैसे इसको बढ़िया तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। इसका अथवा पार्ट की बात करें तो यहाँ पर जो है आपका इसमें भी आपको दिया गया है, और जिस तरह से इसका हमने किया उस तरह से इसका भी करना है, तो किसी एक का ही करना है। इसमें हमने संदर्भ लिख दिया है, ठीक है, प्रसंग लिख दिया और उसका फिर भावार्थ भी बता दिया, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है, पढ़ोगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई भी चीज़ ऐसी समझाने वाली नहीं है, जहां पर भी जरूरत होगी वहां पर समझा दिया जाएगा। जैसे कि आपका इंग्लिश सब्जेक्ट जो है समझाने वाली बात थी तो उसको समझाया गया था। इसके बाद जो उन्नीस नंबर प्रश्न है जिसमें गद्यांश की संदर्भ सहित, अब यहाँ पे जो है पद दिए थे, ये क्या है छोटे छोटे कविताएं थी, अब जो यहाँ पे गद्यांश दिया है जो आपके बड़े बड़े चैप्टर्स हैं उनमें से आपको ये लाइन दे दी है बाल गोविंद भगत वाले चैप्टर से, इसका संदर्भ बताना है आपको, ठीक है। संदर्भ में हम लिखते क्या है जनरली उस पार्ट, उस पुस्तक का नाम जहां से ये लिया गया है, और साथ ही साथ उस चैप्टर का नाम, अगर उसके लेखक का नाम याद है तो बहुत ही बेहतरीन है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है, ठीक है। तो ये चीजें हमें लिखनी होती है इसके संदर्भ में। प्रसंग जो है इसके बारे में क्या इस पंक्तियों में दिखाई जा रही है, क्या मतलब इस किस घटना के बारे में है, किस बारे में जो है ये सारी लाइनें व्यक्त की गई हैं, वो हो गया आपका प्रसंग। और व्याख्या जो है इसके माध्यम से क्या संदेश दिया जा रहा है, क्या बोलना चाहता है लेखक, उसको बताते हैं हम व्याख्या।
इसके अथवा पार्ट में इसी तरह से सेम संदर्भ आपको बता देना है, फिर प्रसंग और फिर व्याख्या कर देनी। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, मीठी बोली का महत्व, विषय पर जो है अनुच्छेद लिखना है, ठीक है। अनुच्छेद जो है छोटा सा होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, ध्यान रखना। तो अनुच्छेद लिख दोगे आप, तीन नंबर का अनुच्छेद होता है, उसके हिसाब से लिखना है, इतने शब्द बहुत होते हैं। इसके बाद जो है अनुच्छेद में आपका एक अथवा पार्ट भी है, जिसमें एक आदर्श विज्ञापन की विशेषताएं क्या हो सकती है, मतलब विज्ञापन जो है एक अच्छा विज्ञापन कैसे हो सकता है, उसके लिए आप जो है इसके तीन विशेषताएं लिख सकते हैं। तो ग्राहक बनाना इसका मेन विशेषता है, ठीक है। सार्वजनिक जानकारी, जो भी आपको पूरे जन को जानकारी देने का इसका जो है खास काम है, इस पूरे जन को ये सम्मिलित कर लेता है और साथ ही साथ क्रय हेतु प्रेरणा भी देता है। हम विज्ञापन देख के बहुत सारी चीजें जो है खरीद लेते हैं, प्रेरित होकर कि ये अच्छा ब्रांड है, ये अच्छी चीज़ है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें पूछा गया अपठित काव्यांश अथवा गद्यांश को पढ़ करके पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे गद्यांश दिया गया है, सॉरी काव्यांश दिया गया है और काव्यांश का जो है आपसे पूछा गया है शीर्षक, ठीक है। तो हमने जब इसको पढ़ा है और समझा है तो इसके हिसाब से इसका जो है क्या बोल सकते हैं आप, शीर्षक जो है कर्म, श्रम और मेहनत, ठीक है। पहला जो है ऑप्शन का आंसर ये हो जाएगा। और राजा प्रजा कुछ नहीं होता से कवि का क्या आशय है, तो आप जो है सीधा सीधा बता सकते हैं कि राजा प्रजा कुछ नहीं होता से कवि का आशय ये है कि कोई राजा नहीं और कोई प्रजा नहीं, अर्थात सभी मानव जाति हैं, यानी कि सभी सभी क्या है, मनुष्य हैं, ठीक है। इसका मतलब ये है कि राजा प्रजा नहीं होती, ठीक है। तो ये दूसरा क्वेश्चन का आंसर है। उसके बाद में हम नेक्स्ट कह सकते हैं, इसमें पूछा गया जो काव्यांश का भावार्थ लिखना है। भावार्थ क्या है, इसका भाव क्या है इस पूरी लाइनों का, तो जो है उपयुक्त काव्यांश का भावार्थ कहने का मतलब ये है कि कवि कहता है कि मेहनत जो है अमूल्य धन है, जो मेहनत करता है वो सभी चिंताओं से दूर रहता है और सब सुख पाता है, सब कुछ इसमें लिखा है, सब सुख पाते, ठीक है। और यहाँ कोई राजा और कोई प्रजा नहीं है, जो हमारा पहला लाइन था उसका इस्तेमाल हम यहाँ कर सकते हैं, अर्थात सभी मानव जाति हैं और इसका कर्म ही इनका भाग्य है, यानी ये जो काम करते हैं इनका कर्म ही इनका भाग्य बन जाता है, ठीक है। तो मेहनत की बात की है कि जो मेहनत करते हैं वही उनके भाग्य में लिखा रहता है। तो हम इसका टाइटल क्या कर सकते हैं, कर्म, मेहनत, श्रम, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसके अथवा पार्ट की बात करते हैं। तो यहाँ पे एक गद्यांश में इसने पहले क्वेश्चन में बताया था या तो काव्यांश का कर दो या गद्यांश का कर दो, तो आपको पहले काव्यांश दिया गया है, अब उसके बाद में गद्यांश दिया गया है, ठीक है। तो ये गद्यांश है आपका, अब बड़ा है ये गद्यांश, इसको पढ़ने के बाद जो है आपको प्रश्न का उत्तर देना। पहला जो है गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा, इस गद्यांश को पढ़ने के बाद में आशा निराशा या जीवन की आशा, इस तरह से आप जो है इसका लिख सकते हो। जब इसको पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये टाइटल सही है। उसके बाद जो है नेक्स्ट है निराशा का भाव क्यों जागृत हो जाता है, तो निराशा का भाव जागृत हो जाता है, तो आप इससे इससे पहले जो है आप ले सकते हो सारी लाइनें। तो जब कई बार लक्ष्य प्राप्ति के लिए अनेक प्रयास करने पर भी असफलता मिलती है, तब हमारे मन में जो है निराशा का भाव जागृत हो जाता है। इसके बाद जो है उपयुक्त गद्यांश का सारांश, जैसे ऊपर हमने कविता का सारांश लिखा था तो यहाँ पर भी जो है उसका सारांश लिख देंगे। तो मनुष्य को कभी कभी लक्ष्य आसान नहीं मिलता, ठीक है, उसके मन में जो है निराशा उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि लक्ष्य उसके लिए जो असंभव सा लगता है कि हो ही नहीं पाएगा, किसी भी हालत में नहीं हो पाएगा, तथा प्रसन्नता और शांति नष्ट हो जाती है और इस वजह से जो है उसकी सब कुछ जो है उसका चिड़चिड़ापन हो जाता है बहुत सारे। निराशा के कारण जो है हीनता भी, असुरक्षा भी, तनाव, आलस्य, ये सारी बीमारियां जो है एक तरह से आ जाती है मनुष्य के शरीर में। और मनुष्य के लिए निराशा से बढ़कर के जो कोई दूसरा पाप नहीं है, क्योंकि उसका समूल नाश हो जाता है। तो निराशा अगर हो जाती है तो हम कुछ नहीं कर सकते, इसीलिए हमें हमारे मन में जो है निराशा को नहीं, आशा को बसाना चाहिए और हमें जो है उत्साहित यानी कि प्रसन्न रहना चाहिए और आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। जब हम आशावादी रहते हैं तो विपरीत परिस्थितियों में भी लक्ष्य को प्राप्त करने में हम सक्षम हो पाते हैं, चाहे कैसी भी कठिनाई हो, उस समय अगर हमारे पास मन में ठान रखा है तो शायद हम उस काम को कर देते हैं। तो इस तरह से इसका जो है आंसर लिख दोगे। ये चीजें थी समझाने वाली। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। अपने वार्ड में व्याप्त गंदगी को दूर करने के लिए नगर पालिका अधिकारी को आवेदन पत्र लिखना है। किसको लिखना है, ध्यान रखना है कि आपको नगर पालिका अधिकारी को लिखना है, ठीक है। तो नगर पालिका अधिकारी को जब आवेदन पत्र लिखोगे तो सबसे पहले जो है आप अपना एड्रेस दे दोगे। अगर आपको एड्रेस इसमें नहीं मेंशन है तो आप एड्रेस को अपनी मर्जी से कोई भी अपना एड्रेस लिखोगे। एड्रेस लिखते ही आप उसके नीचे सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज जो है वो दिनांक, दिनांक मेंशन जरूर करोगे। ये चीज हर स्टेप के नंबर करते हैं, याद रखना। अगर आपने ये नहीं लिखा तो यहाँ पे आधे नंबर गए, अगर आपने ये नहीं लिखा तो इसके आधे नंबर, या हो सकता है एक नंबर काट दे, कोई भरोसा नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये याद रखना है।
तो <clears throat> आप शुरू करोगे सेवा में जिसको भी आप भेज रहे हैं, तो यहाँ पे श्रीमान प्रशासन, प्रशासक या नगर पालिका महोदय, ठीक है। यहाँ पे नगर निगम लिख दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो नगर निगम यानी कि नगर पालिका की ही बात हो रही है। भोपाल जैसे हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया, ठीक है। आप कोई भी जगह मेंशन कर सकते हैं। विषय जो है हम क्या लिखेंगे कि हमारे पर वार्ड में व्याप्त गंदगी को दूर करने हेतु, इस तरह से भी लिख सकते हो। तो वार्ड में गंदगी की सफाई एवं कीटनाशक का छिड़काव हेतु आवेदन पत्र, तो इस तरह से आप जो है विषय लिख सकते हो। फिर आप जो है मान्यवर लिखते हुए सभी निवेदन है कि दौलतगंज की नालियों में नियम अनुसार जो है सफाई की उचित व्यवस्था न होने के कारण मच्छरों और मक्खियों का प्रकोप है, फलस्वरूप कॉलोनी के लोगों में बीमारी फैलने का भय है। अतः महोदय जी से निवेदन है कि कृपया वार्ड की नालियों तथा कूड़े कचरे आदि की उचित व्यवस्था करके सफाई कराने की कृपा करें एवं कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव करके मच्छरों और मक्खियों को शीघ्र से शीघ्र समाप्त करने की कृपा करें। इस असीम कृपा के लिए मैं तथा वार्डवासी आपके सदा आभारी रहेंगे। और जो है आप भवदीय करते हुए जो भी आपको नाम अगर आपको मेंशन किया गया इसमें तो ठीक है, नहीं किया गया तो अपना नाम या फिर किसी का भी नाम यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। तो इस तरह से आपको जो है सही तरीके से लिखना होता है। अगर आप इसमें कहानी बनाते हैं, अगर आप अपने शब्दों में लिखते तो कुछ ना कुछ कहानी बनाते हैं और उसकी वजह से जो है एग्जामिनर नंबर काट लेता है। तो यही चीज़ बताई गई है कि एक आपको लिखना कैसे है, तरीका क्या है लिखने का, सही तरीका आपको समझ में आना चाहिए। इसके अथवा पार्ट की बात करें तो अथवा में जो है आपको फिर से दिया गया है, या तो आप वो कर दो या फिर ये कर दो जिसमें छोटे भाई को पत्र लिखना है। प्रातःकालीन जो है सैर करने के, यानी कि सुबह सुबह जो सैर करते हैं, जॉगिंग वगैरह दौड़ लगाते हैं, उसके लाभ बताते हुए पत्र लिखना है। तो इस पत्र में जो अपने बड़े भाई को, छोटे भाई को, अंकल को, चाचा को, जो भी आपके रिलेटिव जो रिश्तेदार होते हैं उनको अगर लिखते हो तो केवल आपका एड्रेस आएगा जो भेजने वाला है उसका, ठीक है। उसके अलावा किसी का एड्रेस नहीं आएगा और डेट मस्त है। उसके बाद जो आपको किसी का एड्रेस नहीं लिखना कि आप जो है अपना एड्रेस लिख दो और छोटे भाई का नीचे एड्रेस लिख दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप केवल एक ही एड्रेस लिखोगे, ध्यान रखना। यहाँ पे एक एड्रेस आता है जो अपने रिश्तेदारों को भेजा जाता है और जो आपका किसी कार्यालय पत्र होता है, यानी कि आपके रिश्तेदारों के अलावा जिसको भेजा जाता है, इसमें दो एड्रेस लिखे जाते हैं। इसमें आपका जो है पहला एड्रेस, टोटल दो एड्रेस होते हैं, इसमें एक एड्रेस ये और दूसरा एड्रेस ये हो, ठीक है। तो दोनों को मिला के ये दोनों एड्रेस आपको लिखने होते हैं, तो ध्यान रखना ये चीज़। और यहाँ पर जो है फिर आप अपने भाई को समझाते हुए अपने शब्दों में लिख सकते हैं, लेकिन इस तरह से जिस तरह से हमने लिखा इस तरह से आप लिखोगे तो बेहतरीन रहेगा आपके लिए। तो इस तरह से आपको लिखना है, आप इसको पढ़कर समझ जाओगे, बहुत ही शब्दों में मतलब गहराई है, अच्छे अच्छे तरीके से लिखा गया है ताकि एग्जामिनर को इंपैक्ट पड़े कि आप जो है क्या कहना चाहते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर जो है रूपरेखा सहित जो है आपको निबंध लिखना है। विद्यार्थी जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व पहला है, ठीक है, चार नंबर ये देगा आपको। इसके बाद में पर्यावरण प्रदूषण में हमारी व्यक्तिगत भूमिका क्या है, और उसके बाद में है आपका नेक्स्ट स्वच्छ भारत अभियान ये भी है, और आज़ादी का अमृत महोत्सव ये भी है, और जल संरक्षण ये भी है। तो पांच निबंध है और पांचों निबंधों को हमने यहाँ पे दिया हुआ है। पहला निबंध जो है विद्यार्थी जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व जो है इसके बारे में शिक्षा का प्रसार और नैतिक शिक्षा का स्वरूप इसको सम्मिलित किया गया है और नैतिक शिक्षा की उपयोगिता बताते हुए उपसंहार पे खत्म कर दिया। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है आपका पर्यावरण प्रदूषण में हमारी व्यक्तिगत भूमिका, तो सबसे पहले प्रस्तावना, पर्यावरण प्रदूषण में हमारी व्यक्तिगत भूमिका क्या है, हमने कैसे नुकसान पहुंचाया है ये भी हमने बता दिया है, ठीक है। और बाकी जो है आप अपनी मर्जी से इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लिख सकते हैं और भी ऐड कर सकते हैं। इसमें हमारी दूसरी भूमिका भी आप जो है इसमें बता सकते हो, ठीक है ना। जैसे कि आप जो है नियंत्रण के लिए ये भूमिका आपकी क्या है, ये बहुत जरूरी है कि अगर आपने मतलब ये तो आपने लिख दिया और नियंत्रण नहीं लिखा तो आपकी भूमिका खत्म हो गई, इसका मतलब, तो इसको भी आपको बताना है, ठीक है। भविष्य में प्रभाव बताना चाहो तो ठीक है, अन्यथा नहीं लिखना चाहो तो ये स्टेप हटा सकते हो और डायरेक्ट निष्कर्ष पे जो है आप पहुंच सकते हो, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें स्वच्छ भारत अभियान, तो यहाँ पर जो है आपका प्रस्तावना हो जाएगा।
कब शुरू किया गया था, क्यों शुरू किया गया था, ये चीज़ मेन होती है, इसमें इंपैक्ट करती है। और उसके बाद जो है टोटल जो है केवल आप इसमें यही बता सकते हो कि कब और क्यों शुरू किया गया था, उसके अलावा फिर उपसंहार करते हुए इसको खत्म कर दोगे। कम ज़्यादा आपकी मर्जी है, थोड़ा बहुत दो चार लाइनें आपको कम, क्योंकि आप पूरा याद करोगे तो याद तो होगा नहीं, उसमें से कुछ लाइनें आप भूलोगे, इसलिए पूरा अच्छे तरह से याद करोगे तो आप फिर भी दो चार लाइनें कम ही लिख पाओगे। आज़ादी का अमृत महोत्सव जो है इसके बारे में प्रस्तावना, फिर उसके बाद में आज़ादी का अमृत महोत्सव क्या है, और इसके बाद में आज़ादी का मत, जो महोत्सव है ये क्यों मनाया जाता है, और आज़ादी का अमृत महोत्सव का उद्देश्य क्या है ये भी हमने बताया है। तो आप इसमें से कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसका आंसर आप कंप्लीट करोगे। अब इसके बाद में आपका नेक्स्ट और लास्ट है जल संरक्षण के ऊपर। तो जल संरक्षण जो हमने इस तरह से लिख दिया है, इसमें आप बताते हुए जो है सिंपली लिखोगे, इसमें कुछ ज़्यादा डिटेल देने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आप लिखना चाहो तो इसी तरह से लिखो तो ये ज़्यादा ईजी रहेगा आपके लिए, क्योंकि ये जो वर्ड्स लिए गए हैं, ये जो लिखे गए हैं, ये बहुत बेहतरीन तरीके से लिखे गए हैं। जल को कैसे बचाएं, ये भी हमारे पास एक उपचार है, तो ये सारे उपचार हम बता देंगे, ठीक है। निष्कर्ष जो है लास्ट में निकाल देंगे। तो इस तरह से जो हमारा ये पूरा वीडियो कंप्लीट होता है। और जो है पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए साइट विजिट कर सकते हैं आप चाहें तो। Thank you very much, have a good day.